एक शख्स दुकान के अंदर सौदा लेने के लिए दाखिल हुआ। सौदा लेते लेते अचानक उसने देखा कि साइड पे एक टूटी हुई खिड़की पड़ी है। तो वो मालिक के पास गया, कहा कि ये जो टूटी खिड़की है इसको मैं सही कर देता हूँ, मैं मैकेनिक हूँ, मुझे ठीक करना आता है, मैं आपसे पंद्रह हज़ार रुपये लूँगा। सो उस शख्स ने गुस्से से उसकी तरफ देखा, पंद्रह हज़ार तुम्हारा दिमाग ख़राब है, ये दो हज़ार में तो नई खिड़की आ जाती है, तुम मुझसे पंद्रह हज़ार मांग रहे हो। तो वो आदमी आगे से मुस्कुराया और उसने कहा कि मैं उस लड़के का बाप हूँ जिसने आपकी ये खिड़की क्रिकेट खेलते हुए तोड़ दी थी और आपने मेरे घर में पंद्रह हज़ार रुपये का नोटिस भेजा हुआ है। ये है वो नोटिस और ये लीजिए अपने दो हज़ार रुपये। <laughs> दोस्तों, जब आप मसाइल में घिर जाते हैं तो कई दफ़ा थोड़ा हट के सोचने से मसाइल का हल निकल ही आता है। फ़र्ज़ करें जब मसला आपकी ज़िंदगी में आया तो आप इस मुकाम पे थे, तो इसी मुकाम पे रहते हुए ये मसला हल नहीं होगा। इसको हल करने के लिए आपको अपने लेवल को उठाना पड़ेगा। जब आप अपना लेवल उठाते हैं, कुछ हट के सोचते हैं, कुछ नया सोचते हैं, तो फिर मसला खुद ब खुद हल हो जाता है।